आज सुभह से दिल्ली में ऑक्सिजन की कमी को लेके भारती जिनता पार्टी एक रिपोर्ट तथा कथित रिपोर्ट के हवाले से लगातार दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विन केजरिवाल जी को गाली दिये जा रही है मैं सुभह से देख रहा हूं कि मीडिया में भारती जिनता पार्टी के बड़े बड़े नेता आके केंद्रिय मंतरी आके प्रवक्ता आके देश के बड़े बड़े नेता आके जिनके उपर देश की बड़ी बड़ी जिम्मेदारिया हैं वो कुल मिलाके कल आज सुभह से एक ह काम कर रहे हैं, मीडिया में बैटके, ट्विटर पर बैठके, सोशल मीडिया में अर्विन केजरिवाल जी को गाली दिये जा रहे हैं, एक रिपोर्ट बताई जा रही है तथाकतित रिपोर्ट कि दिल्ली में जब कोविट का पीक था, तो oxygen की कमी नहीं थी और oxygen की demand बढ़ा चरहा के चारगुना बताई गई थी ऐसा तथा कथित report में दावा किया जा रहा है मैं उस तथा कथित report का सच आपके सामने रखना चाहता हूँ और सच ये है कि ऐसी कोई report है ही नहीं जी हां मैं दोरा रहा हूँ भारतिय जनता पार्टी के नेता सुभह से जिस तथा कथित report के हवाले से अर्विन केजरिवान जी को गाली दिये जा रहे है वैसी कोई report exist ही नहीं करती जी हां exist ही नहीं करती भारतिय जनता पार्टी छूट बोल रही है सुप्रिम कोट ने oxygen मामले की सुनवाई करते हुए एक oxygen audit committee बनाई हमने इस oxygen committee के सदस्यों से बात की कई सदस्यों से बात की है सबका ये कहना है कि उन्होंने तो कोई report sign ही नहीं की अभी तक उन्होंने कोई report अप्रूव ही नहीं की जब oxygen audit committee के सदस्यों ने कोई report sign ही नहीं करी है जब oxygen audit committee के सदस्यों ने कोई report audit अभी अप्रूव ही नहीं की है तो फिर ये report है कहां यह कौन सी रिपोर्ट है यह रिपोर्ट कहां से आई मैं भारती जिन्ता पार्टी के निताओं को जो सुबह से चैनल्स पर बैठके चिला रहे हैं उनका गलत ठक गया होगा कि थोड़ा सा पानी पियें आराम से और थोड़ा आराम से ठंडे दिमाद से सोच के देखें कि भाई यह रिपोर्ट कहा है जिसके बेश पर हम चिलाए जा रहे हैं सुबह से रिपोर्ट कहा है क्या कोई ऐसी रिपोर्ट है ऑक्सिजन आडिट कमेटी की जिसको उसके सदस्यों ने अप्रूब किया है जिसको उसके सदस्यों ने साइन करके दिया है मैं चुनोती देखे कहता हूँ कि रिपोर्ट लाईए कहा है वो रिपोर्ट जिसको Oxygen Audit Committee के सदस्यों ने अप्रूव किया हो और जिसको Oxygen Audit Committee के सदस्यों ने साइन किया हो लाईए वो रिपोर्ट कहा है जूट की इंतिहा होती है जूट और मक्कारी की इंतिहां होती है और भारतिय जिनता पार्टी जूट और मक्कारी की इंतिहां पे पहुंच गई है चरम पे पहुंच गई है ये मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है सब्जूडिसे से और मैं कहना चाहता हूं कि इस सब्जूडिसे मामलों में इस तरह के शड्यंत्र ठीक नहीं है हम सब जानते हैं कि दिल्ली में अपरेल के महीने में जब कोविड अपनी पीक पे था तो ऑक्सिजन का संकट हुआ था दिल्ली के वो लोग जिनके कोई अपने हॉस्पिटल में भरती थे वो इस बात को जानते हैं कि दिल्ली में ऑक्सिजन की किस तरह से कमी हुई थी और इस management की पूरी तरह से जिम्मेदारी केंदर सरकार की है क्योंकि उसने पूरे देश में oxygen management का बंटाधार कर दिया था, पूरे देश में oxygen का मैसब कर दिया था डॉक्टर्स ने चिलाया, हॉस्पिटल्स ने चिलाया, उसकी जिम्मेदारी लेने की जगए भारती जनता पार्टी, बीजेपी हेड़कॉर्टर में बैठ के कोई मनगहंत रिपोर्ट बनाती है, और फिर उसको जारी करके कहती है, यह oxygen audit committee की रिपोर्ट है, शर्मानी चाहिए भारती जनता पार्टी के नेताओं को यह महा जूट बोलते हुए, बीजेपी हेड़कॉर्टर में बैठ के रिपोर्ट बनाते हो, और उसको oxygen audit committee की रिपोर्ट कहते हो, अगर oxygen audit committee ने कोई रिपोर्ट बनाई है, तो भारती जनता पार्टी के नेता, और तधा कथित, बड़ भारती जनता पार्टी के नेता बताएं, यह भारती जनता पार्टी जो है, अपने headquarter में बैट के रिपोर्ट बनाती है, और फिर कहती है, यह अर्विन केजरिवाल जी को गाली देने पर सुरुआ जाती है, यह वस्तता है, अर्विन केजरिवाल जी को गाली नहीं दे रहे ये उन तमाम लोगों को गाली दे रहे हैं जिन्हों ने अप्रेल में oxygen के mismanagement के कारण केंद सरकार के oxygen mismanagement के कारण अपने लोग खोए वो तमाम लोग जूट बोल रहे है जो बिचारे चिला रहे थे अपरेल में कि हमारा मरीज हॉस्पिटल में भरती है उनको ऑक्सिजन की जरूत है ऑक्सिजन का इंतजाम करवा दीजे वो सारे डॉक्टर्स जूट बोल रहे हैं जो कहते थे हमारे हां हॉस्पिटल में नहीं मिल पा रही है, वो सारे लोग जूट बोल रहे हैं, जो कोर्ट में गए थे, पेशेंट्स कोर्ट में गए, पेशेंट्स कोर्ट में गए, हस्पिडल्स कोर्ट में गए, वो सब लोग जूट बोल रहे हैं, सच यह है कि भारती जनता पार्टी और उसके नेता, और उसके पार्टी नहीं रह गई है अब ये बीजेपी भारतिये जगडालू पार्टी हो गई है रोज जगड़ती रहती है किसी ना किसी से जूटे चीज़ों पर जगड़ती रहती है इसको किसी काम पर लगाई है इसे कोई धंका काम दीजे नहीं तो यह ऐसी जगड़े करती रहेग जूट बोलके जखड़े करती रहे